नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूं कि अगर आपने Simpl pay later application से लोन को ले लिया है और इस लोन का जो भी आपके लिए लिमिट मिली है उसका आपने किसी न किसी एप्लीकेशन में जो भी ब्रांड इस पर आते हैं उनमें आपने यूज कर लिया है और उन यूज करने के बाद जो भी आपका बिल बना है पंद्रह दिन के अंदर पेमेंट करने का जो भी बिल बना है आप उसका repayment नहीं करना चाहते हैं, समय से करना नहीं चाहते हैं या आप भूल गए हैं करना तो आपके साथ क्या होगा, या आप बिल्कुल भी करना नहीं चाहते, लाइफ टाइम करना नहीं चाहते तो आपके साथ क्या होगा। काफ़ी लोगों की कमेंट आई है कि सर बताइएगा कि अगर हम इसका बिल पेमेंट है वो नहीं करते हैं तो हमारे साथ क्या होगा। तो इसी टॉपिक पर आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप ज़रूर वॉच करें। जो भी इन्फॉर्मेशन आपके लिए मैं बताऊंगा वो काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपके लिए होने वाली है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जिन लोगों ने इस एप्लीकेशन में लोन को लिया था और यूज़ कर लिया है उनका बिल इस प्रकार से बन चुका है और बिल बनने के बाद पंद्रह दिन के अंदर एक दिन या दो दिन या तीन दिन या चार दिन या पाँच दिन जो भी repayment करने की डेट होती है उससे एक दो तीन चार पाँच छः दिन लेट हो जाता है तो आप पर केवल चार्ज लगने वाला है। मतलब कि आप पर केवल चार्ज लगेगा जो भी होगा। जैसे कि जो भी लिमिट आपने यूज की है, जैसे कि आपने अगर तीन सौ रुपये यूज किए हैं तो उसी के हिसाब से आप पर फाइन पड़ेगा। पहले दिन का फ़ाइन बड़ा अमाउंट होता है, उसके बाद प्रतिदिन छोटा अमाउंट चलता रहता है। पर डे आप पर मतलब कि चार्ज लगने वाला है। अगर एक दिन नहीं करेंगे तो उसके हिसाब से लगेगा, दो दिन नहीं करेंगे तो उसके हिसाब से लगेगा, तीन दिन नहीं करेंगे तो इसी के हिसाब से आप पर प्रतिदिन चार्ज लगता रहता है। अब आप बिल्कुल भी पेमेंट करना नहीं चाहते हैं, जैसे कि आपने जो भी लोन लिया पंद्रह दिन के हो गए हैं और उसके बाद जो भी दिन चल रहे हैं उनके दिन का मतलब पेमेंट करना नहीं चाहते हैं, बिल्कुल भी करना नहीं चाहते हैं लाइफ टाइम। तो इसके बाद दोस्तों आपका क्या होगा कि जो भी जिसका कंपनी का टाई अप है, जैसे कि बिल कंपनी होती है उनसे इनका टाई अप होता है। जैसे जो यहाँ पर simple pay apply simpl pay later application है, इनके इसमें क्या होता है कि आप केवल मोबाइल नंबर डालते हैं और आपका अकाउंट बन जाता है। लेकिन आप जानते हैं केवल मोबाइल नंबर से आपको लिमिट ऐसे कोई नहीं देगा कि अगर आपका खाली मोबाइल नंबर यहाँ पर रजिस्टर्ड हो जाए और आपको पच्चीस हज़ार रुपये तक की लिमिट मिल जाए, ऐसा नहीं है। जैसे कि अगर आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला उससे पहली बात तो आधार नंबर रजिस्टर्ड होता है, उसकी दूसरी बात आपका पैन कार्ड होता है उस वो नंबर भी उसी में रजिस्टर्ड होता है, क्योंकि इनका सिविल कंपनी से टाई अप होता है। टाई अप होने के बाद दोस्तों आप इसमें लोन लेते हैं तो जब भी सिविल कंपनी से आप आपकी रिक्वेस्ट जाती है इनके पास तो सिविल कंपनी से आपका पैन कार्ड वगैरह जो भी होता है मैच करने के बाद आपको जो अमाउंट है वो लोन दे देती है, वरना आपको लोन नहीं देंगे, आपके में लिख कर आ जाएगा वेटिंग। आपके मोबाइल नंबर से आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक नहीं है तो वेटिंग लिखकर आ जाएगा, आपको लोन नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों आपके पैन कार्ड पर और आधार कार्ड के बेस पर इस सब जो भी कंपनी पे लेटर वाली एप्लीकेशन है वो लोन देती है, केवल मोबाइल नंबर से जो लोन देती हैं वो आपको आपके आधार कार्ड से और पैन कार्ड से ही लोन देती हैं, वरना ऐसे लोन नहीं देती हैं। दोस्तों अगर आपने अब इसका पेमेंट नहीं करना चाहते, पंद्रह दिन हो गए उसके बाद भी बावजूद भी आप अपना पेमेंट नहीं करना चाहते हैं तो सिविल कंपनी को जो रिपोर्ट कर देते हैं, रिपोर्ट करने के बाद आपका सिविल स्कोर है वो ख़राब हो जाएगा। उसके बाद अगर आपका सिविल धीरे धीरे ऐसे चलता रहता है और आपका अमाउंट ज़्यादा है, जैसे कि पच्चीस हज़ार है, बीस हज़ार है और जैसे एक लाख है या पचास हज़ार है, तो इसमें क्या होता है कि अब आपके घर एजेंट भी आ सकता है और आपको आपके पास लगातार कॉल भी आएंगे कि आप पेमेंट करना क्यों नहीं चाहते हैं। और आप अगर उनको बार बार लाल कह देते हैं कि हम पेमेंट कर देंगे और फिर पेमेंट करते नहीं हैं, तो ऐसे में धोखाधड़ी का अगर करते हैं किसी के साथ, अगर आप धोखाधड़ी करेंगे तो आप पर चार सौ बीस का केस भी इस, इस मतलब कि आप किसी अपने एप्लीकेशन से लोन लेते हैं और आप ज़्यादा अमाउंट है और आप बताते रहते हैं कि इस डेट में कर देंगे, इस डेट में कर देंगे, इस डेट में कर देंगे और करते नहीं हैं, सालों बीत जाती हैं, तो ऐसे में आपका चार सौ बीस का केस भी लग सकता है। तो आपने जिस एप्लीकेशन से लोन लिया, जैसे कि आपने इससे लिया है तो इसका repayment है, अगर आप दो तीन दिन लेट हो जाते हैं तब भी आप उनसे बोल सकते हैं कि हमारे दो तीन दिन लेट हो गए हैं, आप, आप हमारे कम कर दीजिए, कर दे अमाउंट, जो भी अमाउंट है, जो, जो ज़्यादा चार्ज लगा है वो कम भी आप करा सकते हैं, लेकिन आप इसका repayment है समय से ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों जो भी कंपनी आपके लिए लोन देती है वो आपके आधार कार्ड पे, पैन कार्ड पे लोन देती है। अगर आपके अगर लोन बिल्कुल भी भुगतान नहीं करेंगे तो आपके पैन कार्ड पर ठप्पा भी लग जाता है। आप आपके फाइनेंस के रूल में ये आता है कि अगर आप किसी कंपनी से या बैंक से लोन लेते हैं और आप उसका repayment नहीं करते हैं तो आप आपके पैन कार्ड पर ठप्पा भी लग जाएगा और आप, आप पर केस भी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपने इस एप्लीकेशन से लोन लिया है तो इसका repayment समय से करें। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो एक दो दिन लेट हो जाता है तो उसके बावजूद भी आप उनको कॉल करके आप पैसे कम करा सकते हैं कि हमारा मोबाइल डाउन था या कोई हमें प्रॉब्लम आ गई, हमारी बैंक में प्रॉब्लम आ गई, तो पैसे आपके कर दिए जाएंगे। जो भी अमाउंट आपने लोन लिया था उसका केवल पेमेंट आप कर सकते हैं। तो I hope हमारे द्वारा बताई गई जानकारी आपके लिए पसंद आई होगी। दोस्तों जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।